हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि register 2 Kya hai. अगर आप जमीन से संबंधित जानकारी रखना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि register 2 Kya hai, यह हमारे लिए कितना महत्व है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि भाई register 2 Kya hai. देखिए, register 2 एक प्रकार का रजिस्टर है और यह रजिस्टर अंचल कार्यालय में रहता है। कहां पर रहता है? अंचल कार्यालय में रहता है, यानी कि तहसील में रहता है, तहसील में, प्रखंड में। कोई दिक्कत? और इस रजिस्टर में जितने भी जमीन है, जितने भी प्लॉट है, हर प्लॉट का बायोडाटा इसमें दर्ज होता है। यह एक वैसा रजिस्टर है। इस रजिस्टर में क्या होता है, जितने भी जमीन है, हर जमीन का बायोडाटा इसमें दर्ज होता है। उसमें खातेदार का नाम, यानी कि कोई जमीन है अगर तो वह किसके नाम से है वो चीज़ दर्ज होता है। प्लॉट नंबर क्या है, खाता नंबर क्या है, थाना नंबर क्या है, जमीन किस प्रकार का है, यानी जमीन का किस्म, टांड है कि परती है कि खेती करने वाला है कि घर बनाने वाला है, वो जमीन का किस्म भी वहां पर लिखा रहता है। मौजा कौन से मौजा के अंतर्गत आता है, रकबा क्या है यानी क्षेत्रफल कितना है, सारा चीज इस register 2 में दर्ज होता है। आप जिस जगह से ये वीडियो देख रहे हैं वहां का जो जमीन है वह भी उस जमीन का पूरा बायोडाटा आपको मिल जाएगा। कहां पर? register 2 में मिल जाएगा। और register 2 कहां रहता है? अंचल कार्यालय में रहता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि भाई register 2 Kya hai. Register 2 एक ऐसा दस्तावेज है जिसमें जमीन का पूरा बायोडाटा दर्ज होता है। ये सब बायोडाटा है, हर चीज दर्ज होता है। आप कहेंगे कि भाई ऑनलाइन में भी हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है अंचल कार्यालय में रहेगा। जी हाँ, अभी ऑनलाइन आया है। ऑनलाइन में आजकल आपको दिखेगा जमीन का पूरा बायोडाटा, लेकिन पहले तो नहीं था। पहले यही चला आ रहा था और अभी भी चल रहा है और चलेगा भी। ऑफलाइन का जो दस्तावेज है, बायोडाटा है, वो सतत रहता है, बहुत ही अच्छा से संयोज करके रखा जाता है। ऑनलाइन में कभी भी त्रुटि आ सकती है। तो ऑनलाइन में चढ़ा हुआ है, बहुत ही अच्छी बात है, वो सुविधा दे रहा है जनता को, लेकिन ऑफलाइन में दर्ज होना बहुत ही जरूरी है। ऑफलाइन में संयोज करके रखा जाता है इस दस्तावेज को। तो आप जान गए कि register 2 Kya hai. अब हम लोग जानते हैं इसके महत्व के विषय में। देखिए, इसका बहुत बड़ा महत्व है। अगर किसी व्यक्ति का जमीन है और उसका नाम इस register 2 में चढ़ा हुआ है कि उसका जमीन किस प्लॉट नंबर का है, कितना रकबा है, कैसा जमीन है, सारा चीज़ अगर इस पर चढ़ा हुआ है तो समझिए वही व्यक्ति उस जमीन का मालिक है। सिंपल सी बात। हम बहुत बार देखते हैं कि कोई व्यक्ति जमीन लेता है, केवल रजिस्ट्री करवाया सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जाकर के, और वो दाखिल खारिज नहीं करवाता है, यानी म्यूटेशन नहीं करवाता है। देखिए, म्यूटेशन नहीं करवाएं आप, इसका मतलब कि इस register 2 से उस व्यक्ति का जो जमीन था, जितना रकबा दिया गया था उसका, उससे वहां उसको हटाए नहीं, इसका मतलब अभी भी वह व्यक्ति उस जमीन का मालिक बना हुआ है।
तो इसका बहुत बड़ा महत्व है। अगर आप जमीन खरीदते हैं, रजिस्ट्री करवाते हैं, तो उसके बाद म्यूटेशन भी करवाइए। म्यूटेशन में क्या होता है, जिसके नाम से जमीन था उसका रकबा जो था वहां से काट लिया जाएगा और जिन्होंने लिया है उसके नाम पर वो चढ़ा दिया जाएगा, है कि नहीं। तो सब register 2 का ही खेल है। इसी में आपको मालिकाना हक पूर्ण रूपेण प्राप्त होता है और इसी के आधार पर लगान भी वसूला जाता है। लगान जो आप लोग टैक्स देते हैं जमीन का, इसी के आधार पर देते हैं। इसमें लिखा हुआ है हर चीज कि भाई किस प्रकार का जमीन है। अगर खेतीहर जमीन है तो लगान कितना लगेगा, अगर इंडस्ट्रियल एरिया का जमीन है तो उसका लगान कितना लगेगा, अगर परती जमीन है तो उसका लगान कितना लगेगा। सब register 2 में दर्ज है और उसी के आधार पर आपको लगान देना पड़ता है, टैक्स देना पड़ता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि भाई register 2 Kya hai, क्या इसका महत्व है आदि आदि। तो मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।